नमस्कार दोस्तू स्वागत है आप सभी का ये है ग्रामिन डाक सेवा का सबसे भरोसेमन चैनल दोस्तो आज आपको बताएंगे अमिच शा जो नेशनल प्रेसिडेंट है भारते जंता पार्टी के उनसे AI GDSU के मेंबर्स मिले थे उनसे जनरल सेक्रेटरी मिले थे क्या बाते ह हुई थी ये सारी चीज़े आपको पता है लेकिन आज बताएंगे इसका क्या इफेक्ट पढ़ने वाला है ये जो ग्यापन अभी आप देख रहे है ये मेमोरेंडम सोपा गया था इसमें सारी कहानिक सारे हिस्ट्री जीडियस के लिग दी गई है कहा है अभी फिलहार हिताओ को MPMLS को सोपे जा रहे थे अभी Direct National President BJP को सोपा गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों लेटर में अच्छी तरह के से लिखा गया है कि यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर के दकल देने की बात सामने आने चाहिए Intervention for Regularization of GDS तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा पत्र में यहाँ पर हिस्टरी लिख दिया गया है कैसा सोशन होता था और क्या क्या हुआ है अब तक GDS के साथ और अभी कहा है रिपोर्ट फिलहाल सभी चीज़े यहाँ पर बताए गई है तो दोस्तों यह अमिच शा जी GDS के बारे में और वो अपना बेस्ट करेंगे कि वो यहाँ पर इंप्रूब्मेंट हो तो यह अच्छी खबर है और हम यहाँ पर उमीद कर सकते हैं कि आगे प्राइम मिनिस्टर से भी मिले और यहाँ अगर प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग होती है 15 मार्श को वैसे भी धर करना है अगर मीटिंग होती है तो जल से जल लागो हो जाएगा आपका रिपोर्ट और यहाँ पर पेंशन और रेगुलराइजेशन की भी बात की गई है तो अच्छी बात है तो दोस्तों यह आप देख सकते ही गयापन है जो सोबा गया है अमिच्छा जी से मिलकर तो दोस की तरह की छोटी बड़ी अपडेट हम आपको आगे भी देते रहेंगे धन्यवाद